दीवी अक्ट्रस कामया पंजाबी ने कुछ दिन पहले ही अपने रिलेशनशिप को लेकर बड़ा खुला सकिया था उन्होंने बताया था कि वो दिल्ली के एक बड़े बिजनसमैन को डेट कर रही है इतना ही नहीं पिछले काफी वक्त से वो अपने बॉइफ्रेंट शलब के साथ अपनी तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया रही है ऐसे में इस बीच उनके अफेर पर लोग तमाम तरह की बाते करने लगे लेकिन आप फाइनली अपने बॉइफ्रेंट संग शादी पर कामया ने बड़ा खुलासा किया है जी हाँ कामया ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि वो आखिर कब शलब के साथ शादी करेंगी कामया ने कहा है कि वो अगले साल 10 फरवरी को शलब संग शादी रचाएंगी कामया और शलब की ये दूसरी शादी होगी दरेजल कामया ने अपने इंस्टेग्राम पर शलब डांग के साथ एक नई तस्वीर शेर की और फिर इस पिक के कैप्शन में उन्होंने अपनी शादी की तारीक का खुला सकिया अपनी पोस्ट में कामया लिखती है वासे आपको बता दे कि सोशल मीडिया पर अपना अफेर पब्ली करने के बाद कामया को कई सारे भधे भधे कमेंट्स का सामना करना पड़ा ट्रोलर्स ने उन पर खुब परसनल अटाक किये किसी ने कामया को खटिया और अटाक दिया तो किसी ने उनकी बच्ची को लेकर अभधर बाते कहीं लेकिन अब इस सब के बाद कामया और उनके बॉइफरेंट चुप नहीं बैठे उन्होंने अपने ट्रोलर्स का मूद तोर जवाब दिया खुछ शलब डांग ने अपने सोशल मीडिया पर कामया पंजाबी संग अपने सेलफी पोस्ट की थी और उन्हेंने लिखा था मैं वादा करता हूँ कि तुम अपने चहरे पर ये एक्स्प्रेशन हमेशा बनाई रखोगी वलागर बात करने शलब और कामया की लव स्टोरी की तो अपनी लव स्टोरी के बारे में हाल ही में बॉंबे टाइम से इंट्वी के दौरान कामया ने कई बाते कहीं कामया ने कहा था कि उनकी और शलब की मुलाखाद फरवरी में हुई थी उनके एक दोस्त के जरिये और फिर इसके बाद दोनों की बातें शुरू हो गई और बाद अब शादी तक आप पहुँची है और आप जाकर बीना किसी हेजिटेशन के दोनों ने अपनी शादी का खुलासा भी कर दिया है तो बही अब हम तो कामया पंजाबी को दौरहन के अफ्तार में देखने के लिए काफी एकसाइटेड है आप भी बताईए कि कामया को दुलहन के रूप में देखने के लिए आपको कितना इंतजार रहेगा